तो के स्टुडेंट तो अभी हम करेंगे 11th मैज मिसलेंद एक सब्सक्राइड डिस पर्जन का कोश्टिन 2 एंड फिक प्रॉब्लम कोश्टिन है इसको हम घ्रिक तो इसको यहां पर लिखेंगी एक साइब करके आपे लिखना है ठीक इसके बाद सामेशन अगसाई निगे एत सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब करेंगे तो हमको एक एंसर आएगा वह आएगा तू फॉर्टी फॉर आईगा इसकी लिए यह वह गया इसके बाद इसका स्क्राइर करना यह जो भी है में तान्यक्राइब कॉस्क्राइब अकॉड्बड ओज में सब्सक्राइब था इसका सब्सक्राइब एंगा थाईग सब्सक्राइब इसनमें को आएगा जिलिक तो में सब्सक्राइब हुआ vidéo करूआब।So करना एक सबाद निकालने यह फर्मूला है ठीक इसके लिए बार लगए गए तो एक बार के लिए एन लगेगा तो आन यह की काउंट करना कितना दिया उटना वन टू तू त्री फोर फाइब सिक्स फेवन एक नैंट टेन है तो एन जोगोड टेनग इंटाई डिगूट ताम तिक कि तो यह हो गए अब इसके बाद इसका वाल्यू फूट करेंगे वेरियंस के लिए तो यानिकी यह आएगा एक साइट स्कुर्ण 6028 6028 डिवाड बे एन का वाल्यू 10 मायनस यह हमने क्याल्कुलेट किया यहाँ छे यह 24.4 तो अभी यह 10 के वाज़ेट से क्या हो जाएगा पॉइंट यहां पर आएगा यह बनेगा 602.8 मायनस को मल्टिप्लाइ करो 24.4 इंटु 24.4 को मल्टिप्लाइ करोगे तो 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 यह एक 25.35.36 यह आएगा 595.36 फिर इसके बाद यह दोनों को सब्ट्राइक करना है उसके जिरो टू एट और 595.36 तो यहां पर जिरो लोके इसको सब्ट्राइक करेंगे तो हमको एक एंसर आएगा वह आएगा 7.44 आएगा ठीक है देख लेते हैं कि यह आएगा ठीक है तो यह आए सब्सक्राइगा 7.44 ओके तो अभी यहां पर लिखते हैं 7.44 तो हमको वेरियंट मिल गया वेरियंट मिला 7.44 अभी हमको टैंडर डिवेशन निकाल ला है ठीक है वह करतें सब्सक्राइगा 9.44 तो यह नंबर था और यह नंबर यह पर 0 ले लो ठीक है तो इसके बारो खोरो यह आएगा 4 एंड यह आएगा 4 यह आएगा 4 यह आएगा 9 12 तो यह जिरो हो जाएगा 10 12 मैने सब्सक्राइगा ठीक है तो अभी स्टाइड डिवेशन निकालते हैं ओके तो कि सुटेंट टॉम की क्या क्या मिला मैंने लिखा एक बार मिला था 24.4 एंटेंट था व्यारियंस एक्ष्ग माच्वार 7.44 और डिवेशन निकालना है यानि सिग्मा ताइड डिवेशन तो यह फार्मूला है वेरियंस अब एक्ष्ग स्टाइड डिवेशन अंडरूट 7.44 तो इसको लागरिदम इसको प्रॉपर लिखते हैं एंटी लॉग फिर लॉग रूट आफ 7.44 लिखते हैं तो इसके बाद नेक्स्ट अप में रूट को पावर में करते हैं यह आएगा इसको आफाने के लिए एप पॉइंट के आगे कितना डिजिट है वान दिजिट है रइट 7 और वन डिजिट है तो मतलब सब्सक्राइब 1-1 is equal to zero point ऐसे लिखना है तो इसका आएगा zero point इसके बाद यहां पर decimal के आगे one digit है इसके लिए one minus one zero लेना है इसके बाद क्या करना है यह जो नंबर है 74 और फोर को यहां पर लिखना है इसके बाद 74 लॉग टेबल में यहां पर 74 कहां आ रहे देखना है और फोर्थ कॉलम पर कहां आ रहे देखना है क्या रहे ठीक है तो देखते हैं रहे ठीक है तो चैवेंटीफॉर है यहां पर 74 में यहां आएगा 87 तो इसको यहां पर लिखना है 8716 को लिखना है नेक्स्ट अप में इसको डिवाइड बेटू करना है इसको लिखता हूं मैं देखो कि तुछ सुटेंट दो भी आंटला में जाना है तो इसके लिए क्या करना है यह नॅ में यह थेंट्ट हो ञेकन देखो गें तो आएगा और तो यहाद रूख लगो गुस्पांट पोइंटिस्ट कॉलम पे जाना है तो इसके बाद में में एक्सा नमबर के लिए में डिफ्रेंट में जाएंगे तो 5 आएगा ठीक है तो यह दोनों को आइड करना है 2723 प्लस 5 यह बनेगा 2728 तो इसका एंसर आएगा 2728 आएगा ठीक है बड़ यह पॉइंट है यह जो 0 पॉइंट है इसके वज़त से क्या हो जाएगा इसके वज़त से यहां पर 0 है यह 0 है तो 0 प्लेज 1 डाट इस अगोड़ फॉइंट प्लेज यानि कि फॉइंट में पॉइंट पुट करना है यानि कि इदर यह पॉइंट इदर आएगा ठीक है तो हमारा स्टैंडर डिवेशन आ रहा है स्टैंडर डिवेशन आएगा 2.72 ठीक है आपको